Hello friend, welcome to Dhanuka Agri Academy. मेरा पिछला लेक्चर था msc agriculture में आपको सब्जेक्ट कैसे डिसाइड करना है, फर्स्ट ईयर तक के आपको क्या क्या करना पड़ता है, क्या क्या आपको चीज़ों से गुजरना पड़ता है, कौन से कौन से एग्जाम होते हैं, वो सारी चीज़ें मैंने पिछले वीडियो में बता चुका हूँ। आज का जो वीडियो हमारा जो thesis होता है, रिसर्च होता है, एक्सपेरिमेंट होता है, जिसको तीनों को एक ही नाम से जाना जाता है, तो इन तीनों के how to write thesis या फिर आपको जो thesis है उसके लिए गाइडलाइंस का ये वीडियो बना हुआ है।
हमारा जो टॉपिक के बारे में हम
thesis क्या होता है, कैसे आपको टॉपिक डिसाइड करना है, कैसे आपको ऑब्जेक्टिव डिसाइड करना है, इन सब चीज़ों के बारे में आज बात करूंगा। जो स्टूडेंट एमएस जो यूजी का पास आउट कर चुके हैं, msc में आना चाहते हैं या msc का फर्स्ट ईयर आपने पास कर चुका है और आप सेकेंड ईयर में आना ही हो, आने वाले हो, तो आपको ये सारी चीज़ें जो है जानना बहुत ज़रूरी हो जाता है। अगर आपके कोई जो सीनियर्स हैं, अगर आपको उनसे गाइड नहीं मिलता है तो आपके लिए ये वीडियो जो है काफ़ी हेल्पफुल होने वाला है। और मैंने काफ़ी रिकमेंडेशन के बाद में ये वीडियो बनाया। तो msc agriculture में आपको करना क्या है, देखिए फर्स्ट आपने msc में एडमिशन लिया jrf के थ्रू या फिर आप स्टेट गवर्नमेंट की यूनिवर्सिटी में सीईटी के थ्रू आपने एडमिशन लिया, किसी भी तरह से आपने एडमिशन लिया, आपने फर्स्ट ईयर का जो फर्स्ट सेम सेकंड सेम है कंप्लीट किया, उसके बाद आप सेकेंड ईयर में पहुंच गए। सेकेंड ईयर में जैसे ही आप पहुंचते हो तो आपका जो स्टडी का जो पैटर्न होता है वो पूरा रिसर्च बेस्ड होता है। मतलब आप एक रिसर्च मास्टर बोलते हैं ना, मास्टर स्टूडेंट, तो उनके लिए जो रिसर्च है वो काफ़ी हेल्पफुल होता है और काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। और ये करना ही पड़ता है आपको, thesis जमा करना है या रिसर्च करना है, एक्सपेरिमेंट करना है, ये आपको msc में करना ही पड़ता है। यही चीज़ें पीएचडी में भी होती है, लेकिन पीएचडी में हाई लेवल का होता है, उसका बात मैं नहीं करूंगा, अभी सिर्फ आपको msc के लिए बता रहा हूँ। तो msc के लिए जो thesis होता है उसके लिए आपको एक टाइटल डिसाइड करना पड़ता है, ठीक है। तो वो टाइटल जो है वो किस तरीके से होता है, मैं सब्जेक्ट के बारे में ऑलरेडी डिस्कस कर चुका हूँ। एक तीन सब्जेक्ट मैं लेता हूँ यहाँ पर, एक सॉइल ले लेता हूँ, एक ले लेता हूँ एंटो और एक जीपीबी मतलब जेनेटिक एंड प्लांट ब्रीडिंग। अब जैसे आपका ये सब्जेक्ट है सॉइल, जीपीबी या एंटोमोलॉजी, इसमें thesis के टाइटल कैसे डिसाइड करोगे या आपको एक्सपेरिमेंट करना है किस किस तरह से आप एक्सपेरिमेंट कर सकते हो, क्या क्या टॉपिक होगा। अगर आप सॉइल साइंस से रिलेटेड हो तो आपको न्यूट्रिएंट न्यूट्रिएंट का आपको कंपेयर करना है किसी वेराइटी में या किसी सॉइल में, ये सारी चीज़ें आपको पढ़ना पड़ सकता है। सॉइल के अंतर्गत आप जो है माइक्रोबायोलॉजी है, जो सॉइल माइक्रोबायोलॉजी है उनसे रिलेटेड कुछ टॉपिक आपको मिल सकता है, या सॉइल की फर्टिलिटी से रिलेटेड कुछ टॉपिक आपको मिल सकता है जिसमें आपको कंपेयर करना पड़ता है दो वेराइटीज़ या फिर आ, दो दो सॉइल के कंडीशन में आपका कौन सा जो वेराइटी है बेस्ट परफॉर्मेंस दे रहा है, ये सब चीज़ें आपको सॉइल साइंस के thesis या टाइटल्स में आपको लिखना पड़ता है। दूसरा बात कर रहे हैं जेनेटिक एंड प्लांट ब्रीडिंग में, तो आपको वेरिएशन जी वेरिएशन में मतलब वेरिएबिलिटी आपको देखना है किसी भी जीनोटाइप का। हम इसमें ज़्यादातर जीनोटाइप जो होता है तीस से पचास जीनोटाइप का स्टडी हम कर सकते हैं, कम से कम बीस भी कर सकते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा हंड्रेड वेराइटीज़ का भी आप कर सकते हो, उससे भी ज़्यादा भी कर सकते हो। तो ये जो है variability, genetic diversity, genetic divergence या फिर इनहेरिटेंस स्टडी, ये सब जो है जेनेटिक एंड प्लांट ब्रीडिंग के अंतर्गत होता है। और हम इसमें वेराइटी डेवलपमेंट की बात करते हैं, वेराइटी डेवलपमेंटल। फिर हमारा जो आता है एंटोमोलॉजी। तो एंटोमोलॉजी में जो रिसर्च होता है वो जैसे कि बायोपेस्टिसाइड पे आपको रिसर्च करने को मिल सकता है, या आपको किसी इंसेक्ट का ई टी एल लेवल को कैसे मेंटेन रखना है, या ई टी एल लेवल से अगर कोई इंसेक्ट ज़्यादा हो जाता है तो उसको कैसे कंट्रोल करना है, इन सब बारे में रिसर्च होता है। तीसरा जो है आपका किसी भी पर्टिकुलर स्टेम, जैसे आपको एग्जांपल के लिए इंसेक्ट का बता रहा हूँ, राइस स्टेम बोरर पे आपको काम करना है, ठीक है। तो राइस स्टेम बोरर पे आप कंप्लीट इस पे काम करोगे, राइस स्टेम बोरर कैसे आता है, क्या उनका कब कौन सा इन्वायरमेंट उनके लिए सूटेबल है, आ, कितना इनका ई टी एल लेवल बढ़ जाता है कौन से महीने में, ये सब ऑब्जर्वेशन के थ्रू आपको पता चलता है। फिर आप राइस स्टेम बोरर की पूरी कंप्लीट स्टडी करते हो, उसके बाद जो है आपका थीसिस जमा करते हो, ठीक है। तो ये तीन सब्जेक्ट के हिसाब से मैंने आपको बताया कि टॉपिक और टाइटल किस तरीके से हो सकते हैं। तो आपको उम्मीद है ये समझ में आ गया होगा। बाकी भी सब्जेक्ट जो होते हैं फॉरेस्ट्री या agriculture एक्सटेंशन और इकोनॉमिक में जो थीसिस का जो टाइटल होता है वो विलेज से बेस्ड होता है या फिर मंडियों से बेस्ड, मार्केट मार्केट होता है agriculture के, उनसे बेस्ड होता है। वहां पर आपको जा करके साल भर का एनुअल या फिर दो साल का या पाँच साल का या दस साल का आपको डाटा लेना पड़ता है, उसके हिसाब से आपका जो थीसिस है वो बनता है। एक्सटेंशन और इकोनॉमिक की भी बात आप समझ गए। उसी तरह से जितने भी सब्जेक्ट होते हैं msc में, उनके सब्जेक्ट के अनुसार उनका जो है रिसर्च या थीसिस जो है वो डिसाइड होता है। अब बात करें हम जैसे तैसे आपने जो है रिसर्च या थीसिस डिसाइड थीसिस का टाइटल डिसाइड कर लिया अपने गाइड के अनुसार, ठीक है। आपका जो गाइड होता है वो आपको रिसर्च और थीसिस का एक टाइटल देता है, या आपको खुद सोचना पड़ता है, आपको उनको बताना पड़ता है। अब आपको जब थीसिस टाइटल डिसाइड करना है तो आप क्या करोगे, आपको कोई टॉपिक अच्छा लग रहा है या फिर किसी ने बोल दिया कि इस टॉपिक पे आपको रिसर्च करना है, तो आप क्या करें, उस टॉपिक को गूगल के अंतर्गत गूगल में आप सर्च करें, ठीक है। गूगल में आपको रिसर्च गेट एक वेबसाइट है, इसके अंतर्गत आपको बहुत सारे रिसर्च पेपर मिलेंगे, इसके अंतर्गत आपको बहुत सारे जो है थीसिस के शॉर्ट फॉर्म मिलेंगे। उसके बाद दूसरा सबसे इंपॉर्टेंट है, दूसरा मैं बता रहा हूँ कृषि कोश। कृषि कोश एक वेबसाइट है जिसके अंतर्गत सारे इंडिया में जितने भी थीसिस हुए हैं वो सब वहाँ पर अवेलेबल है। वहाँ पर जा कर के आप रिसर्च को पढ़ सकते हो या थीसिस को पढ़ सकते हो और उसके अनुसार अपना थीसिस बना सकते हो, ठीक है। तो ये दो चीज़ें काम आएगी। बाकी और भी बहुत सारे वेबसाइट है जैसे सेरा है ना, ये सब वेबसाइट में आप जा करके सर्च कर सकते हो। अब हम नेक्स्ट देखते हैं आपका थीसिस का टाइटल, टाइटल कैसे लेना है और उस टाइटल के अंतर्गत कैसे थीसिस बना हुआ है, ये आपको उस पर्टिकुलर थीसिस में आपको देखने को मिलेगा। अब आपने डिसाइड कर लिया हमारा थीसिस यही होगा और कैसे कैसे हमको थीसिस जो थीसिस है उसको कैसे कैसे लिखना है ये आपने डिसाइड कर लिया। अब दूसरा इंपॉर्टेंट चीज़ आता है ऑब्जेक्टिव। तो किसी भी थीसिस में, किसी भी रिसर्च में, एक्सपेरिमेंट में आपको ऑब्जेक्टिव लेके काम करना पड़ता है। बिना उद्देश्य के तो कोई काम नहीं होता है। तो इसीलिए आपको कोई भी थीसिस या कोई भी काम करना है तो एक उद्देश्य आपको बनाना पड़ता है। और अब हम बात कर रहे हैं MSc agriculture में थीसिस के लिए, तो हमारा जो एग्जाम्पल लेना पड़ेगा हमको पहले तो आ, एक एग्जाम्पल लेते हैं राइस स्टेम बोरर, एक हमारा इंसिडेंस, ठीक है, राइस स्टेम बोरर के इंसिडेंस पे हमको काम करना है, ठीक है।
का एग्जांपल लेता हूँ।
तो इसके लिए मैं बता दिया, इसके लिए हमने क्या कृषि कोश और बहुत सारे वेबसाइट्स हमने खोज कर लिया कि हमको कौन से टॉपिक पे काम करना है। हमारा टॉपिक ये डिसाइड हो गया, टाइटल है ये हमारा, समझो, ठीक है। इस टाइटल के ऑब्जेक्टिव क्या हो सकते हैं, ऑब सॉरी ऑब ऑब्जेक्टिव क्या होगा। पहले तो ऑब्जेक्टिव आपका हो सकता है कि आप ऑब्जर्वेशन लेना आपको, और ऑब्जर्वेशन जो है वो वीकली लेना है, ठीक है। वीकली मतलब सप्ताह में आपको ऑब्जर्वेशन लेना है, जिससे आपको पता चल सके कि कौन से सप्ताह या कौन से महीना कब कब सिचुएशन के अकॉर्डिंग राइस स्टेम बोरर का इंसिडेंस ज़्यादा हो रहा है, ठीक है। दूसरा आप देख सकते हो इसमें आ, आ, जो होता है आपका सीजनल इंसिडेंस, ये भी आप देख सकते हो कि इस पर्टिकुलर सीजन में राइस स्टेम बोरर के अलावा कौन से कौन से इंसेक्ट आए थे और कब कब उनका ज़्यादा पॉपुलेशन बढ़ा था, ये सब जो है आपको इसके अंतर्गत करना पड़ सकता है, ठीक है। फिर ये दो ऑब्जेक्टिव हो गए। तीसरे ऑब्जेक्टिव में आपको स्टैटिकल एनालिसिस तो लेना ही पड़ता है। स्टैटिकल एनालिसिस, स्टैटिकल एनालिसिस में आपको वेरिएंस देखना है, कोरिलेशन और और भी बहुत सारे आपके जो है स्टैटिकल एनालिसिस होता है। एनोवा आपको लेना पड़ता है, एनोवा के अनुसार आपका जो स्टैटिकल एनालिसिस है वो पूरा आ, बनता है, ठीक है। ये सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट रखती है ऑब्जेक्टिव में। अब हमने टाइटल भी डिसाइड कर लिया, हमने ऑब्जेक्टिव भी डिसाइड कर लिया कि हमारा जो काम कर रहे हैं हम उसमें हमारा ऑब्जेक्टिव क्या क्या होगा। और ऑब्जेक्टिव के लिए ही हम जो है कृषि कोश या किसी और वेबसाइट में जाकर के हम देखते हैं कि हमारा ऑब्जेक्टिव कैसा होगा, या सामने वाला जो रिसर्च किया है साइंटिस्ट ने या फिर स्टूडेंट ने, तो उनका जो टाइटल या उनका जो ऑब्जेक्टिव क्या था वो हम देखने के लिए ऑनलाइन हमको जाना पड़ता है। वो सब चीज़ें हो गई, ऑब्जेक्टिव भी आपने डिसाइड कर लिया। अब ये टाइटल और ऑब्जेक्टिव को आपको चेक करवाना पड़ता है आपके गाइड के पास कि हमारा ऑब्जेक्टिव ये रहेगा, हमारा टाइटल ये रहेगा, आप बताइए ठीक है या नहीं है। उन्होंने बोला ठीक है, तो अब आपको काम स्टार्ट करना है। तो काम स्टार्ट करने के लिए आपको क्या बनाना पड़ता है, synopsis. और synopsis का एक फाइल होता है वर्ड में, आप इसको पीडीएफ में भी बना सकते हो, और दूसरा है पीपीटी बनाना पड़ता है, ठीक है। पीपीटी क्यों, synopsis का एक सेमिनार होता है, उसके लिए आपको पीपीटी बनाना पड़ता है। पीपीटी बेस्ड होता है आपका जो वर्ड फाइल या पीडीएफ फाइल बनाओगे आप synopsis के लिए, तो वो डिसाइड करता है पीपीटी उसी से बनेगा। तो ये अलग अलग चीज़ें हैं। वर्ड में जो आप synopsis बनाओगे, फाइनल synopsis जो बनाओगे, उसमें आपको पूरा thesis का टाइटल और ऑब्जेक्टिव और भी जो चीज़ें ऐड होने वाली है वो आपको मैं साइड में यहाँ पर लिखवा देता हूँ ताकि कंफ्यूजन मत रहे। जैसे आपने किसी क्रॉप पर किया, राइस पर एग्जांपल लेते हैं, तो राइस का इंट्रोडक्शन आपको देना है। इंट्रोडक्शन आप इसका बनाओगे कि राइस कहाँ पर होता है, कितना दो हज़ार उन्नीस में कितना प्रोडक्शन था, बीस में कितना प्रोडक्शन है, वो सारे चीज़ें इंट्रोडक्शन के अंतर्गत आता है। कहाँ कहाँ ग्रो होता है, कितने इसकी स्पीसीज होती है राइस के अंतर्गत, ठीक है। दूसरा है रिव्यू लिटरेचर। रिव्यू लिटरेचर जो होता है इसका मतलब कि इस पर्टिकुलर टॉपिक पे और क्या क्या काम हो चुका है और उस वो काम जो हो चुका है उनके ऑब्जेक्टिव क्या थे, उन्होंने क्या रिजल्ट कंक्लूजन निकाला था, वो सब रिव्यू लिटरेचर के अंतर्गत आता है। और रिव्यू लिटरेचर में एक साइंटिस्ट या आ, बहुत सारे साइंटिस्ट का जो रेफरेंस है वो आपको देना पड़ता है। तीसरा है मटेरियल मेथड। तो मटेरियल मेथड में आप जो भी काम कर रहे हो, आप कोई भी सब्जेक्ट में आप आ, ले रहे हो, आपका ऑब्जेक्टिव के अनुसार जो मटेरियल मेथड है वो बनता है। तो मटेरियल मेथड में आपको क्या क्या मटेरियल्स रहेगा, है ना। जैसे हम राइस में जीनोटाइप लेते हैं, इसी को हम वेराइटी भी बोल देते हैं, ठीक है। और अदर सब्जेक्ट में बात करें सॉइल में या एग्रो में या फिर एंटोमोलॉजी में, तो उसमें हम ट्रीटमेंट लेते हैं। तो ट्रीटमेंट हमारा अलग अलग हो सकता है। एंटोमोलॉजी के लिए जो है वो ट्रीटमेंट जो है आपका जो पेस्टिसाइड डाल रहे हो, इंसेक्टिसाइड डाल रहे हो, वो ट्रीटमेंट हो सकता है। एग्रोनॉमी वालों के लिए जो न्यूट्रिएंट का डोज है, एन पी के का या सिंगल सुपर फास्फेट का, जो भी न्यूट्रिएंट अलग अलग पाए जाते हैं वो उनका ट्रीटमेंट हो गया। या कोई वेराइटी पर रिसर्च कर रहे हैं तो वो उनका ट्रीटमेंट हो गया। तो ट्रीटमेंट ऐसे ही डिसाइड होता है, ठीक है। तो ये दो चीजें हो गई। अब मटेरियल मेथड हो गया। फिर आपका यहाँ पर यहाँ पर लिख रहा हूँ, देख लेना, रिजल्ट डिस्कशन, सॉरी इसको मैं मिटा कर लिखता हूँ, अच्छे से नहीं समझ आएगा आपको। ये आप समझ गए ऑब्जेक्टिव।
उसके बाद आपका जो है मटेरियल मेथड के बाद रिजल्ट डिस्कशन, रिजल्ट डिस्कशन होता है। उसके बाद में आपका समरी कंक्लूजन, रिजल्ट डिस्कशन आपका जब कंप्लीट होता है तो इसमें एक सेमिनार आपको देना पड़ता है, रिजल्ट डिस्कशन का एक सेमिनार होता है, याद रखना आपको। और एक सेमिनार आपका इंट्रोडक्शन के टाइम पे होता है जिसको हम synopsis बोलते हैं। ये दो सेमिनार हो गए और ठीक है, दो सेमिनार हो गया, फाइनल वाइवा होता है। तो समरी कंक्लूजन के बाद एक लास्ट आता है रेफरेंस। जितने भी आपने वर्क किया, आपका जो थीसिस बना उसमें जितने भी रेफरेंस आए उन रेफरेंस को आपको लिखना पड़ता है, ठीक है। फिर आपका लास्ट में रेफरेंस हो गया, उसके बाद ये खत्म, फिर आपका जो है सर्टिफिकेट वगैरह लगा करके आपको जमा करना पड़ता है। तो ये जो टॉपिक मैंने बताया, एक चैप्टर, दूसरा चैप्टर, तीसरा चैप्टर, यहाँ पर रिजल्ट डिस्कशन चौथा, ये पांचवा चैप्टर, ये सिक्स, मतलब छह चैप्टर जो है आपके होते हैं। और पांच चैप्टर भी होते हैं किसी किसी आ, वो टॉपिक पे डिसाइड करता है, ठीक है। तो ये छह चैप्टर पर आपको काम करना पड़ता है। अब ये सारी चीज़ें जो है आप जब कृषि कोर्स में जाओगे या रिसर्च गेट के रिसर्च पेपर में आप पढ़ोगे तो आपको ये चीज़ें मिलेगी और आपको इन्हीं चीज़ों पर स्टडी करना है। आपको देखना है कि इन्होंने इंट्रोडक्शन कैसे बनाया, इन्होंने रिव्यू लिटरेचर कैसे बनाया, इन्होंने मटेरियल मेथड क्या क्या लिया है, ठीक है, इनका रिजल्ट क्या आया था, है ना, फिर उस रिजल्ट के बेस पे उन्होंने क्या क्या समरी दी, क्या कंक्लूजन दिया था, फिर उनका रेफरेंस क्या क्या था, ये सारी चीज़ें आपको पढ़नी पड़ेगी। तो आपका पहला काम यही है, अगर आप msc के सेकेंड ईयर में पहुंच गए हो या पहुंचने वाले हो, आपको synopsis लिखना है या रिसर्च रिसर्च के लिए कोई टॉपिक डिसाइड करना है तो आप अभी से कर लीजिएगा और इन सब चीज़ों पे वर्क करना चालू कर दीजिए। हम नेक्स्ट वीडियो में लेकर आएंगे कि ये जो synopsis है इसकी वर्ड फाइल और पीपीटी जो फाइल होती है वो कैसे बनाना है, और ये सारी स्टडी हम किस में करेंगे, आपको कंप्यूटर में समझाएंगे कि आपको वर्ड में कैसे पीपीटी बनाना है। तो बाकायदा टाइप करके आपको बताते जाएंगे कि कैसे कैसे मैटर लेना है, कहाँ से क्या है, वो सारी चीज़ें हम आपको लैपटॉप के थ्रू बताएंगे, ठीक है। अगर आपने वीडियो को अभी तक सब्सक्राइब नहीं कर किया है तो आप सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो आपको अच्छा लगा तो आप इसे लाइक करिएगा और और भी लोगों तक msc के जो फाइनल ईयर के स्टूडेंट अभी पहुंचने वाले हैं उन तक ये वीडियो को शेयर करिएगा।
को लाइक करें।
आज के लिए धन्यवाद।
अगर आप चैनल में मेरे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को आल्सो क्लिक करें ताकि आपको लेटेस्ट नोटिफिकेशन अपडेट मिलता रहे। दोस्तों, इस वीडियो में पढ़ाए गए सारे लेक्चर, पीडीएफ, नोट्स आपको धनुका एग्री डॉट कॉम में मिलेंगे।